ये जो भव्य निर्माण दिख रहा है यह है बिहार म्यूजियम, जो world's largest maritime heritage museum है। यह म्यूजियम पटना जंक्शन से तीन किलोमीटर की दूरी पर बेली रोड के पास है। यह सप्ताह में छः दिन तक खुली रहती है, जबकि सोमवार को, मंडे को यह बंद रहती है। ये रहा टिकट दर। यहाँ पे टिकट दर भी है जो दो तरह का है। एक टाइम है दस बजे से लेकर के शाम पाँच बजे तक, जिसका टिकट रेट है भारतीय को जो वयस्क हैं उन्हें सौ रुपया और जो बारह वर्ष के बच्चे हैं उन्हें पचास रुपया टिकट लगेगा दस बजे से लेकर के पाँच बजे तक। जबकि विदेशी नागरिक हैं उन्हें वयस्क लोगों को पाँच सौ रुपया और बच्चे को अढ़ाई सौ रुपया लगेगा जो बारह वर्ष से कम उम्र के हैं। स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के छात्रों को टिकट का रेट है जो आधा लगेगा, बशर्ते कि उनके पास आई कार्ड होना चाहिए वो जहां वर्तमान में पढ़ रहे हैं। ये रहा टिकट काउंटर और ये रहा टिकट। खूबसूरत टिकट है। सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य का सिंहासन का तस्वीर यहाँ पे उकेरी गई है इस टिकट में। और ये रहा सामने जांच काउंटर। जांच करने के बाद ही आप अंदर एंट्री ले सकते हैं। बैग है, आप बैग भी ले जा सकते हैं, लेकिन जांच होने के बाद। हालांकि अंदर में एक काउंटर है, वहाँ बैग आपको जमा करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इस म्यूजियम में विजिट कर सकते हैं। बहुत बड़ी एरिया में ये रहा, यही बैग जमा होता है आपका। और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा, ये पानी गिर रहा है। हालांकि ये दूर से ही देख सकते हैं आप, अंदर एंट्री नहीं है। दो साइड है, लेफ्ट और राइट। लेफ्ट में हिस्ट्री से रिलेटेड और राइट में ये सब कुछ दुकान, जहां मधुबनी पेंटिंग, हस्तकला, लकड़ी से बने सामान, एक से एक खूबसूरत खूबसूरत सामान आपको मिल सकता है, लेकिन इसके लिए आपको पैसे लगेंगे। इस संग्रहालय में चार प्रदर्शनी क्षेत्र है। पहला है ओरिएंटेशन गैलरी, दूसरा है इतिहास गैलरी जो ए, बी और सी ब्लॉक में बटा हुआ है, तीसरा है आर्ट गैलरी, इसमें ऐतिहासिक आर्ट गैलरी, क्षेत्रीय और समकालीन आर्ट गैलरी है, और चौथा है विशेष गैलरी, जिसमें बिहार प्रवासी प्रदर्शन, दृश्य भंडारण, टेराकोटा और सिक्के, बच्चों की गैलरी और अस्थायी प्रदर्शन गैलरी है। जिन बच्चों की ऊंचाई 110 सेंटीमीटर या साढ़े तीन फीट या 43 इंची से कम है, उन बच्चों को यहाँ पे प्रवेश निःशुल्क है, कोई फी नहीं लगेगा उसे, कोई टिकट नहीं लगेगा। लेकिन यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न भी है। यहाँ पे दो टाइम में विजिट करवाया जाता है। एक तो हो गया दस बजे से सुबह से लेकर के शाम पाँच बजे तक, और दूसरा है शाम पाँच बजे से लेकर के शाम सात बजे तक।
यहाँ पे जो शाम पाँच बजे से शाम सात बजे तक है, टिकट का रेट आधा हो जाता है। लेकिन टिकट के रेट आधा तो हो जाता है, लेकिन इस म्यूजियम में आपको घूमने के लिए भी आधा ही जगह मिलेगा, आधा बंद कर दिया जाता है। जो हिस्ट्री गैलरी है ना, वो बंद कर दिया जाता है, आधा ही आपको घूमने के लिए मिलेगा। बाल दीर्घा खुला रहेगा। और जितना भी जो देख रहे हैं ये शाम के समय में आप घूम सकते हैं और टिकट रेट यहाँ पे आधा लगेगा। जबकि पूरा म्यूजियम घूमना है तो आपको 10 से लेकर के शाम पाँच बजे तक का ही टिकट लेना चाहिए, तभी आप पूरा म्यूजियम घूमेंगे, नहीं तो आधे से भी कम म्यूजियम घूमेंगे। हमें पता नहीं था तो हम शाम के ही टिकट खरीदे थे, आधे दाम में खरीदे थे, लेकिन अंदर जाके पता चला कि म्यूजियम आधा ही दिखाया जाएगा, आधा बंद हो चुका है। तो ऐसा कन्फ्यूज़न मुझे हुआ, शायद किसी और को ना हो, इसलिए यहाँ पे ये मेंशन कर दे रहे हैं।
ही महत्वपूर्ण प्रदेश रहा है। इसके प्रमाण हैं प्रागैतिहासिक काल के स्थल जैसे चिरांद, कैमूर तथा ऐतिहासिक काल का विशाल नालंदा विश्वविद्यालय। अभी हाल में यूनेस्को ने।
असल में बिहार म्यूजियम है जो आम बोलचाल में जादूघर कहे जाने वाले पटना म्यूजियम में दीर्घाओं के अभाव की उपज है। पटना म्यूजियम में चालीस हज़ार से अधिक प्रदर्श थे, यानी कि वो वस्तु थे जिसे दिखाया जा सकता था चालीस हज़ार से अधिक। लेकिन दीर्घाओं की कमी से इनमें से बहुत कम को ही प्रदर्शित किया जा रहा था, यानी कि दिखाने के लिए जगह नहीं था तो कम ही वस्तुओं को दिखाया जाता था, बाकी रखा हुआ रहता होगा कहीं पे। यहाँ पे कई वस्तुएं रखी गई है जो खुदाई में प्राप्त हुआ था, जैसे कि शंख है, सीप है, मनके हैं, पत्थर है, कई भी चीज़ हैं। और इससे यह पता चलता है कि यह किस देश से यहाँ लाया गया था, किस किस देश के साथ व्यापार होता था। अध्ययन करके इस तरह के जानकारियाँ निकाली गई है। तो ये भाई बहुत ही महत्वपूर्ण है। बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी ने नई पीढ़ी के लिए एक भव्य तथा आलीशान थाती बिहार म्यूजियम के निर्माण की परिकल्पना किए थे। यह ऐतिहासिक नगर पाटलिपुत्र के हृदय स्थली नेहरू पथ की बेशकीमती साढ़े तेरह एकड़ भूमि, थर्टीन पॉइंट फाइव एकड़ भूमि पर खड़ा यह अत्याधुनिक संग्रहालय आज़ादी के बाद देश में बना पहला विश्व स्तरीय म्यूजियम है। यहाँ पे नालंदा यूनिवर्सिटी से संबंधित कुछ जानकारियाँ दिया गया है और वहाँ से प्राप्त कुछ अवशेष, नालंदा में विद्यार्थी किस तरह से रहते थे, वहाँ पे देखिए सोने की व्यवस्था किस तरह से था, किस तरह से अध्ययन करने की व्यवस्था था, सारे स्ट्रक्चर और लिखावट के माध्यम से यहाँ पे दर्शाया गया है। बहुत ही सुव्यवस्थित यूनिवर्सिटी था। वह विश्व का पहला आवासीय विश्वविद्यालय था। ये यहाँ पे वहाँ से प्राप्त कुछ अवशेष जो यहाँ पे दर्शाया गया है। भगवान बुद्ध की मूर्ति। चीनी यात्री वेन सांग के अनुसार नालंदा यूनिवर्सिटी में लगभग दस हज़ार छात्र अध्ययन करते थे और वो भी केवल भारत ही नहीं, विदेशों से भी यहाँ आते थे, जैसे कि हो गया श्रीलंका, फिलीपींस, चीन और भी कई देश से यहाँ अध्ययन करने के लिए आते थे। यहाँ से प्राप्त अवशेष भी रखा हुआ है। इस तरह का किताब हुआ करता था। ये हो गया शिलालेख। पहले पत्थर पे लिखा जाता था कि मिटे नहीं, और लिखने की व्यवस्था भी तो नहीं थी, इसलिए शिलालेख पे ही लिखा जा लिखा जाता था। राज्य का आदेश ताम्र पत्र पे लिखा जाता था, तांबा का पत्थर होता था उस पे लिखा जाता था खुदाई कर करके। इस तरह से व्यवस्था था वहाँ पे लिखने और पढ़ने का। ये वहाँ से मिले कुछ दिया है लगता है, घंटी है, मिट्टी का पात्र है, terracotta, world's largest maritime heritage museum. यहाँ पे चिड़ियाघर की तरह स्ट्रक्चर तैयार किया गया है, जो बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा पसंद बच्चे ही करते हैं यहाँ पे। और बच्चा दीर्घायु है ही, बाल दीर्घायु है ही, तो कुछ जानवरों पक्षियों के बारे में यहाँ पे बताया गया है और चित्र भी बनाया गया है। ना केवल चित्र बनाया गया है बल्कि जिस आकार के होते हैं उतना बड़ा बड़ा आकार का ही जानवरों को भी बनाया गया है यहाँ पे। ऐसे तो इस म्यूजियम में सभ्यता की शुरुआत से लेकर के वर्ष सत्रह सौ चौंसठ तक के तमाम ऐतिहासिक थातियों यानी कि जो भी वस्तुएं प्राप्त हुई थी को यहाँ आकर देखा समझा जा सकता है और बिहार के गौरवशाली अतीत पर गर्व भी किया जा सकता है। इससे पहले देश में जो भी संग्रहालय थे वे अंग्रेज़ों के द्वारा बनवाए गए थे या राजा महाराजाओं द्वारा बनवाए गए थे। आज़ादी के बाद आधुनिक संग्रहालय निर्माण के क्षेत्र में एक बड़ा गैप था। कंसेप्ट निर्माण एजेंसी, डिजाइन, लाइट सब कुछ विश्व स्तरीय बनाना था। इसके लिए ग्लोबल टेंडर हुआ। यहाँ पे मौर्य साम्राज्य के शासक चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में कुछ जानकारियाँ दिखाया गया है और यहाँ पे कई प्रकार के शीशे हैं और इसमें आपका चेहरा भी हर शीशे में अलग दिखेगा। बिहार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग को इसके निर्माण का जिम्मा सौंपा गया। वहीं मुख्यमंत्री ने खुद बारीकी से तमाम कदमों की मॉनिटरिंग की है। कनाडा के लॉर्ड कल्चरल रिसोर्सेज को पूरी परियोजना की अवधारणा का जिम्मा दिया गया और विश्व प्रसिद्ध वयोवृद्ध फ्यूमिहिको माकी आर्किटेक्ट नियुक्त किए गए हैं। फिर कला विश्वविद्यालय सरीखा दिखने वाला इस संग्रहालय का निर्माण आरंभ हुआ। यह शानदार बिहार म्यूजियम आज अपना मस्तक उठाए सबके सामने खड़ा है और राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि पा रहा है। इसकी स्थापना 15 अगस्त 2015 को हुई थी। यहाँ पे शेर शाह सूरी के बारे में कुछ जानकारियाँ दिया गया है और वहाँ से कुछ प्राप्त अवशेष भी रखे गए हैं। शेर शाह ने ही तीन तरह का सिक्का चलाया था। सोने के सिक्का को महर कहा जाता था, चांदी के सिक्कों को रुपया कहा गया और तांबा के सिक्कों को पैसा कहा जाता था। यहाँ पे डिजिटल टीवी लगा हुआ है और जिस सिक्के के छुइएगा आप उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगा किसने इसे जारी किया था और उसका शासनकाल कब से कब तक था। और शेरशाह सूरी द्वारा शुरू किया गया रुपया आज भी प्रचलन में है। उस ज़माने में जो सिक्के चलते थे उनमें से कुछ यहाँ पे रखा हुआ है। सभी सिक्कों को आपस में साट दिया गया है ताकि पर्यटक लोग आकर के उठा ना लें। आपस में सब एक दूसरे से सटे हुए हैं, तो इसे देख सकते हैं, छू करके महसूस कर सकते हैं। और ये रहा मधुबनी पेंटिंग। आधे पैसे में आधे संग्रहालय घूम सकते हैं। सबसे प्रमुख इतिहास गैलरी को बंद कर दिया गया था, जहां आपको शुंग वंश, कुषाण वंश, गुप्त वंश और पाल वंश से संबंधित अवशेष जो मिले थे जो वहाँ है। और अंतरिक्ष से गिरे एक पत्थर भी जो संग्रहालय में रखा हुआ है, जो नहीं देख पाए क्योंकि वो इतिहास गैलरी को बंद कर दिया था। तो अब इसके बाद दूसरा पार्ट बनाएंगे, वहाँ वो सारे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद।